सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका दोबारा से Revive Coding में। यार इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम किस तरीके से अपनी एप्लीकेशन में एक इनपुट फील्ड ऐड करेंगे। मतलब, मतलब यार ये अभी तक जो हमारी एप्लीकेशन है, है ना, तो उसमें हमारे एप्लीकेशन में क्या है, ये हमारे बाय बटन है, ठीक है, जिस पर हम क्लिक करते हैं तो हमारा ये चेंज होता है, ठीक। यार क्या हो अगर मैं ये चाहता हूँ कि मान लो मैं चाहता हूँ कि यार यहाँ एक इस तरह का एक इनपुट फील्ड हो, ठीक है, और यहाँ जो मेरा एक बटन हो, है ना, ये जो मेरा एक बटन है इसके क्लिक पे मैं यहाँ लिखूँ दो, अगर मैं दो लिखूँ तो यहाँ जो नंबर ऑफ़ केक है ये क्या होंगे, दो से रिड्यूस हो जाए, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर नाइन वैल्यू है तो इसकी वैल्यू क्या हो जानी चाहिए, सेवन हो जानी चाहिए, ठीक है। अगर मैं यहाँ लिख दूँ थ्री तो इसकी नाइन की वैल्यू क्या हो जानी चाहिए, अब ये एक से नहीं रिड्यूस हो रहा है। जैसे अभी क्या, अब अभी अगर बाय डिफ़ॉल्ट की मैं बात करूँ, ठीक है, तो अभी ये बाय डिफ़ॉल्ट क्या हो रहा है कि अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो एक एक से रिड्यूस होता है, ठीक है। अगर मैं चाहता हूँ कि यार मैं इनपुट डालूँ और उसके अकॉर्डिंग ये चीज़ें चेंज होनी चाहिए, ठीक है, तो इस चीज़ को हम कैसे करेंगे यही हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यार, सबसे पहले तो अपन, अपन यहाँ सबसे पहले यार एक कंपोनेंट बनाएंगे, ठीक है। इस कंपोनेंट को बनाने के बाद हम बेसिकली एक इनपुट फील्ड क्रिएट करेंगे जिसमें कि हम अपना नंबर डाल रहे होंगे, ठीक है। और फिर फाइनली जो भी कंपोनेंट में रिक्वायर्ड चेंजेस होंगे हम वो करेंगे, और फिर फाइनली हम अपने रिड्यूसर और एक्शंस को सेट करेंगे क्योंकि वहाँ भी कुछ चेंजेस की ज़रूरत होगी। और उसके बाद हम अपने एप्लीकेशन को टेस्ट करेंगे कि हमारा एप्लीकेशन काम कैसा कर रहा है या नहीं कर रहा, ठीक है। तो चलो यार सबसे पहले इसके लिए अपने को चलना पड़ेगा अपने कहाँ, कोड पे, ठीक है। तो कोड पे चलते हैं, ठीक। और इसके बाद हम यहाँ सबसे पहले जो अपना एक कंपोनेंट बना लेते हैं और उस कंपोनेंट का हम नाम नाम रख लेते हैं बाय आइसक्रीम। और बाय आइसक्रीम नाम से हमारा कंपोनेंट पहले से है तो हम एक बनाएंगे new buy ice cream dot J S नाम से, ठीक है। तो हम यहाँ आते हैं, कंपोनेंट्स के अंदर जाते हैं और एक फ़ाइल न्यू क्रिएट करते हैं और इसका नाम रख देते हैं new buy ice cream dot J S, ठीक है। इसके अंदर हम बाकी सारा का सारा कोड जो हमारा आइसक्रीम वाला था उसी को कॉपी कर लेंगे, ठीक, क्योंकि वहाँ किसी तरह के चेंजेस की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम इस पूरे कोड को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और फाइनली हम अपने इस, अ, न्यू, अ, बाय आइसक्रीम वाले कंपोनेंट में आते हैं, यहाँ पेस्ट कर देते हैं, ठीक। और क्योंकि मैं एक मेरा नया कंपोनेंट है ना, तो इसको बाय आइसक्रीम की बजाय मैं क्या लिखूंगा यार, मैं इसको लिखूंगा न्यू बाय आइसक्रीम, ठीक है। और यही चीज़ मेरे को दोबारा से जो मैंने एक्सपोर्ट किया हुआ है वहाँ भी मेरे को चेंज करना पड़ेगा, राइट। तो यहाँ भी हम चेंज कर देते हैं और यहाँ मैं लिख देता हूँ न्यू बाय आइसक्रीम, ठीक है। और फाइनली यार मैं इस न्यू बाय आइसक्रीम को वहाँ अपने ऐप डॉट जे एस के अंदर इंपोर्ट कर सकता हूँ, ठीक है। मगर ये चीज़ करने से पहले मेरे को क्या चाहिए, मैं, मैं यहाँ जो नेसेसरी चेंजेस है वो बता देता हूँ कि हमें क्या क्या चीज़ें चेंज करनी पड़ेगी। यार सबसे पहले तो हम यहाँ एक इनपुट फील्ड बनाएंगे, है ना, जिसमें कि हम वो इनपुट ले रहे होंगे यूज़र के थ्रू। तो हम एक एबिलिटी देते हैं कि भैया यूज़र जी आप एक काम कर सकते हो कि अब आप एक इनपुट दे सकते हो, ठीक है। तो इनपुट के लिए हम इनपुट बॉक्स बनाते हैं सबसे पहले। सो, अब यार हमने यहाँ अपना टेक्स्ट का टाइप हमने सेट कर दिया, ठीक है। टेक्स्ट का टाइप सेट करने के साथ अपने को ये भी सेट करना पड़ेगा कि इसकी वैल्यू क्या होगी, तो वैल्यू में हमने नंबर सेट कर दिया, ठीक। और फाइनली अपने को ये भी बताना पड़ेगा कि भाई अगर ऑन चेंज, अगर इसकी वैल्यू चेंज हो रही होगी, ठीक है, तब क्या होना चाहिए। तो यार ऑन चेंज, जब अगर इसकी वैल्यू चेंज होगी तो हमें क्या करना है, हमें ये करना है कि हम एक फंक्शन यहाँ रन करेंगे, ठीक है। और इस फंक्शन, और ये हमारा फंक्शन करेगा क्या, ये हमारा फंक्शन बेसिकली ये जो सेट नंबर है, जो नंबर है हमारा अपडेटेड नंबर है, इसको यहाँ सेट कर रहा होगा, ठीक है।
तो ठीक है यार, सेट कर रहा होगा तो हम इसको फंक्शन को यूज़ करते हैं और यहाँ हमारा आता है ई और यहाँ हम भेज देते हैं E dot target dot value. तो यहाँ हमने क्या किया, हमने यहाँ अपना इनपुट, हमने यहाँ एक इनपुट अपना सेट किया, इनपुट फील्ड, जिसमें कि हमारा टाइप हमने टेक्स्ट डिफाइन किया है, वैल्यू इसकी हमने नंबर डिफाइन किया है और हमने ये कहा है कि यार अगर इसकी वैल्यू चेंज होती है तो जो हमारा नंबर, नंबर को सेट करके जो भी इसकी अपडेटेड वैल्यू है उसको इस नंबर के अंदर डाल देना, ठीक है। तो इस चीज़ को देखने के लिए मेरे को कहाँ जाना पड़ेगा, मेरे को यहाँ जाना पड़ेगा। और फिर फाइनली यार अगर मैं इसकी वैल्यू को चेंज करता हूँ तो मैंने यहाँ एक कंसोल लगाया हुआ है, और शायद कंसोल नहीं लगाया तो एक कंसोल लगा देते हैं सी एल जी, ठीक है। और इस कंसोल में ये हमारा नंबर की वैल्यू चेंज जो भी वैल्यू है वो अपने को कंसोल में दिखेगी, ठीक है। तो अभी यार अगर मैं इसकी वैल्यू को टू करूँ, ठीक है, तो वन करूँ तो देखो यार वन यहाँ कंसोल में दिख रहा है, अगर मैं सेवन कर दूँ तो सेवन दिख रहा है, ठीक है। तो ये एक सिंपल सी चीज़ है जो कि हमें करनी थी और हमने कर ली, राइट, ओके ग्रेट। सो अभी हम क्या करते हैं, अभी इसको बंद कर देते हैं और फिर यहाँ आते हैं हमने कोड पे। और फिर फाइनली अब हमने को क्या करना है, अपने को इस कंपोनेंट को सेट करना है, ठीक है। इसमें जो भी नेसेसरी चेंजेस है वो हमें करने पड़ेंगे। <clears throat> तो फिर हमें अब क्या करना है, हम दिखाना चाहते हैं कि अब हम सिर्फ बाय आइसक्रीम नहीं लिखना चाहते, हम यहाँ लिखा, हम यहाँ डिस्प्ले कराना चाहते हैं कि कितने नंबर ऑफ़ आइसक्रीम हम बाय करना चाहते हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल अब मैं इस नंबर को यहाँ डिस्प्ले करा दूंगा साथ में, ठीक है। तो buy number of ice cream, ठीक है। तो buy one ice cream, two ice cream, three ice cream, whatever the number is being, it will be transmitted over here, right, okay. So okay, तो ये सारी चीज़ें सेट हो गई है। फाइनली प्रॉप्स के अंदर हम कुछ चेंजेस करेंगे। हाँ यार, प्रॉप्स के अंदर भी चेंजेस करने पड़ेंगे। अब इंस्टेड ऑफ जब यहाँ डिस्पैच हो रहा होगा तो डिस्पैच के अंदर हम यहाँ अभी यहाँ हम कुछ भी नहीं जा रहा, ब्लैंक जा रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, अब डिस्पैच के साथ हम एक इसके अंदर वो जो नंबर की वैल्यू थी वो हमें पास करनी पड़ेगी, तो हमने यहाँ लिख दिया नंबर, ठीक है। और फिर फाइनली हमें अब ये नंबर मिलेगा कहाँ से, ठीक है, तो हमने यहाँ पास कर दिया कि नंबर आपको एज एन आर्गूमेंट मिलेगा जो कि आप बाय आइसक्रीम के अंदर पास कर सकते हो, ठीक है। अब इस बाय आइसक्रीम के अंदर हमें जाना है और फिर यहाँ हम बताना है, यहाँ हमें बताना पड़ेगा कि यार बाय आइसक्रीम नाम की चीज़ यहाँ आ रही है, ठीक है। उसको हम कैसे डिफाइन करेंगे, तो उसको हम डिफाइन करेंगे, हमें यहाँ लिखना पड़ेगा अपना पेलोड, ठीक है। तो पेलोड के अंदर हम डिफाइन कर देंगे एक्शन डॉट पेलोड, और हम पेलोड के अंदर बता रहे होंगे कि पेलोड के अंदर क्या आ जाएगा, हमारा नंबर आ जाएगा, ठीक है। पेलोड नहीं, सॉरी, एक्शन के अंदर, ठीक है। तो हम यहाँ अपना एक्शन डिफाइन करेंगे और इस एक्शन के अंदर आ, हम अपना action dot type, action dot payload, sorry पे पेलोड, ठीक है। तो हम एक पेलोड नाम का एक की डिफाइन कर रहे होंगे, ठीक है, जिसके अंदर हम इस नंबर को पास कर देंगे। और ये नंबर आ कहाँ से रहा होगा यार, ये एज एन आर्गूमेंट इसके अंदर आ रहा है ना, तो हमने यहाँ इसको एज एन आर्गूमेंट लिख दिया नंबर, ठीक है। तो इस जो भी इस नंबर की वैल्यू आ गई वो हमारे इस पेलोड के अंदर सेव हो जाएगी, ठीक है। अब इस पेलोड को हम कहाँ यूज़ करेंगे, अब हम जाएंगे अपने रिड्यूसर में, जहाँ ये हमारा बाय आइसक्रीम वाला रिड्यूसर है, इसको ओपन करेंगे, ठीक है। और यहाँ हम इसको यूज़ करने वाले हैं एज एन अब यहाँ जो माइनस हो रहा होगा वैल्यू, ठीक है, तो हम यहाँ वन नहीं रखेंगे, हम इसको अब रखेंगे एक्शन डॉट पेलोड। जो भी हम अपने पेलोड के अंदर भेज रहे हैं अब हम उसको उस वैल्यू को यहाँ इसमें माइनस करना चाहते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ लिख दिया payload action dot number, right, sorry action dot number नहीं, एक्शन डॉट पेलोड, ठीक है, क्योंकि हमने वहाँ पेलोड नाम से अपना बनाया हुआ है, राइट, दिखाता हूँ मैं आपको, ठीक है। तो यहाँ हमने जो अपना एक्शन में डिफाइन किया था ये पेलोड नाम से डिफाइन किया हुआ है की है ना, तो यहाँ जो अपने को वैल्यू एक्सेस करनी है अपने यहाँ, ठीक है, वो भी अपन किस नाम से करेंगे, एक्शन के अंदर जो पेलोड आ रहा होगा, ठीक है, उसकी वैल्यू को हमारा जो स्टेट की वैल्यू है उसमें से माइनस कर देना है, ठीक है। तो बस इतना सही चेंजेस था और कुछ नहीं था, ठीक है। तो ये चीज़ होने के बाद अपने को साथ में एक और चीज़ करनी है कि हम यहाँ एक और चीज़ बता देते हैं कि यार अगर इस नंबर की जो वैल्यू है, ठीक है, अगर इस नंबर की वैल्यू कुछ नहीं होती तो उस केस में क्या होगी, ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारी वैल्यू वन हम सेट कर देते हैं, ठीक है। तो ये एक ये एक मेथड है जिसमें आप या नंबर इक्वल्स टू जब वन कर रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं कि आप इसको वन सेट कर रहे हो, इसका सीधा सा मतलब है कि अगर कोई नंबर नहीं आता तो इसकी वैल्यू वन होगी, ठीक है, और कोई अगर नंबर आता है तो इसकी वैल्यू वो नंबर होगी, ठीक है। तो चलो इसको सेव कर लेते हैं और अपने एप्लीकेशन में जाते हैं और देखते हैं कि यार अभी किस तरीके से काम कर रहा है। तो यार अगर मैं अब यहाँ इस अपने एप्लीकेशन को रिफ्रेश कर देता हूँ तो twenty twenty ten twenty ten ten twenty हो गया, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ अगर इसको बाई आइसक्रीम को क्लिक करता हूँ तो नाइनटीन एटीन, ठीक है, तो चेंज हो रहा है, बिल्कुल सही है, सही तरीके से काम कर रहा है, ठीक है। अब यार अगर मैं यहाँ टू लिखूँ, ठीक है, और अब यहाँ आप देख रहे हो two by two ice cream आ गया, ठीक है। तो अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो अभी इसकी जो वैल्यू है वो दो से कम होनी चाहिए, ठीक है। क्लिक करके देखते हैं तो सेवनटीन ही हुआ, इसका मतलब अभी हमारा ये आ, हमारा जो फंक्शनैलिटी है ये काम नहीं कर रहा, ठीक है। अभी काम क्यों नहीं कर रहा तो आपको इसको देखने के लिए जाना पड़ेगा न्यू बाय आइसक्रीम वाले पे, ठीक है। और यहाँ हम देखेंगे कि हमने यहाँ बाय एक्शन बाय आइसक्रीम के अंदर आ, ये वैल्यू पास तो की, ठीक है, बाय आइसक्रीम नाम का जो हमारा एक्शन था इसके अंदर ये नंबर पास हुआ है, ठीक है। और ये जो नंबर की वैल्यू है वो नंबर की वैल्यू अपडेट भी हो रही है क्योंकि हमने यहाँ से इसको सेट किया था, ठीक, यहाँ हमने इसको सेट किया है तो यार वैल्यू भी पास हो रही है, मगर क्या हो रहा है जो माइनस जब हो रहा है तो माइनस सिर्फ एक ही हो रहा है, राइट। सो यार यहाँ हमने एक छोटी सी गलती की है, ठीक है। वो क्या है कि यार अगर मेरे को इस नंबर को यहाँ पास करना है अपने इस बाय के बाय आइसक्रीम नाम के अंदर, ठीक है, तो मेरे को बेसिकली यहाँ इसको इस तरीके से एग्जीक्यूट करना पड़ेगा और यहाँ मेरे को लिखना पड़ेगा अपना नंबर, ठीक है। तो यहाँ मैं इस तरीके से इसको पास कर सकता हूँ, ठीक। अब यार मैं इस तरीके से इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अगर आप यहाँ देखोगे तो ये जो हमारा स्ट्रक्चर है, ये जो मेरा ब्लॉक है, ठीक है, यहाँ से शुरू होता है और यहाँ पे ख़त्म होता है। इसका मतलब ये जो मेरा आगे मैप डिस्पैच टू प्रॉप्स है ये इसके बाहर है, राइट। सो अगर मेरे को इसके अंदर इसकी वैल्यू को पास करना है तो फिर फाइनली मैं इस मेथड के अंदर एज एन आर्गूमेंट इसको पास करूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ एज एन आर्गूमेंट पास करूँगा तो ये आर्गूमेंट मेरा यहाँ आ जाएगा और ये आर्गूमेंट फिर यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगा, ठीक है। और फाइनली ये मेरे को यहाँ रिसीव हो जाएगा, ठीक। तो अब अगर मैं इसको सेव करता हूँ और हमारे इस अपने application के टर्मिनल पे आते हैं, ठीक है, और इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, फिर फाइनल में इसको क्लोज़ कर देता हूँ। अब अगर मैं इसको क्या करूँगा कि अगर मैं यहाँ टू लिखूँगा और इस पर बाय पे क्लिक करूँगा तो अब ये ट्वेंटी की जगह पे क्या होना चाहिए, एटीन होना चाहिए, ठीक है, तो एटीन हो गया। और अगर यार मैं यहाँ फाइव लिखता हूँ तो अब ये बेसिकली एटीन माइनस फाइव करोगे तो जो what ever thirteen मेरे ख्याल से आएगा, ठीक है, तो इसको बाय कर लेते हैं और थर्टीन हो गया, ठीक। तो इस तरीके से अब आप इनपुट दे के अपनी जो वैल्यू है उसको, जो नंबर ऑफ़ आइसक्रीम है उसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। और अगर मैंने यहाँ कुछ भी नहीं लिखा तो, तो यार ये एक से रिड्यूस होना चाहिए, मगर एक से क्यों नहीं रिड्यूस हुआ, क्योंकि मेरे ख्याल लग रहा है कि मैंने अपनी डिफ़ॉल्ट वैल्यू जो मैंने रिड्यूसर के अंदर दी थी वो हटा दी थी, ठीक है। तो एक बार चेक कर लेते हैं अपने एक्शंस के अंदर, और यहाँ जो मैंने डिफ़ॉल्ट वैल्यू दी हुई है नंबर इक्वल्स टू वन, यार वो तो वन ही है, ठीक। तो अभी यार हाँ ओके ठीक है, तो अभी मैंने यहाँ कुछ नहीं दिया तो इसका मतलब यहाँ कोई वैल्यू नहीं रही, ठीक है। मगर अगर मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो ये जो वैल्यू होगी वो बाय डिफ़ॉल्ट वन से रिड्यूस होगी, ठीक। और मैं यहाँ अगर एक वैल्यू दे दूँगा तो अब यहाँ भी एक से रिड्यूस होगी, और यहाँ मैं अगर चार दे दूँगा तो अब यहाँ चार चार से रिड्यूस होगी, ठीक। तो यार मेरे को लग रहा है अभी आपको ये चीज़ समझ में आ गई आपका कि आप इनपुट से किस तरीके से चीज़ों को मैनिपुलेट कर सकते हो और किस तरीके से खुद अपने इनपुट के बेसिस पे एक्शंस को चेंज कर सकते हो और रिड्यूसर्स की वैल्यू को चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो यार इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and good bye.